नमस्कार, वंदे भारत मातरम। भारत राष्ट्र आज़ादी का अमृत महोत्सव काल में बहुत तेज गति से आगे बढ़ रहा है। देश की स्वाधीनता को छिहत्तर साल पूरे हो गए और सतहत्तरवां स्वाधीनता दिवस हम मना रहे हैं। हर घर तिरंगा की भावना से पूरा राष्ट्र ओतप्रोत है। चाहे मंदिर हो, उसके ऊपर भी ध्वज होता है, ध्वजा होती है, और वहाँ भी ध्वजा का अत्यंत पूजनीय स्थान और महत्वपूर्ण स्थान है। इतना ज़्यादा महत्व है कि यदि आप देव दर्शन नहीं कर पाते तो आप ध्वजा दर्शन भी कर लें तो देव दर्शन के बराबर माना जाता है। युद्ध में जो रथ जाता है, जैसे पांडवों के रथ पर जो ध्वजा होती है, अर्जुन जी के रथ पर ध्वजा में कपि हनुमान जी कपिध्वज कहलाते हैं वो। तो जब तक वो ध्वजा ऊंची है, योद्धा पूरी लड़ायक मानसिकता के साथ युद्ध करता है, आगे बढ़ता है। उसी तरह हमारे राष्ट्र का ध्वज भी झंडा ऊंचा रहे हमारा, विजयी विश्व तिरंगा प्यारा, झंडा ऊंचा रहे हमारा। श्रावण मास चल रहा है, अधिक श्रावण और फिर निज श्रावण। महादेव की हम आराधना करते हैं। देवों में देव महादेव है, महान। हमारा राष्ट्र भी मेरा भारत महान। जिस प्रकार महादेव पर हम अभिषेक करते हैं, हम भी प्रत्येक भारतवासी राष्ट्रीय भावना का कलश लेकर के हमारी राष्ट्रनिष्ठा रूपी जल से हमारे महान भारत की आराधना करेंगे, अर्चना करेंगे, अभिषेक करेंगे। मेरे लिए पहले मेरा देश, बाद में सब कुछ। इस निष्ठा के साथ हम भारत के प्रति समर्पित हो रहे हैं। महादेव की अर्चना में भी गंगा जल से हम स्नान करावें, अभिषेक करें और फिर केसरी चंदन का तिलक लगावें और बिल्व पत्र चढ़ावें।
गंगा धवल है, सफेद, तिलक केसरी है, चंदन, और बिल्व पत्र हरा है। ये केसरी, सफेद और हरा तीनों रंगों से हम महादेव की भी अर्चना करते हैं और ये तीनों रंग हमारे तिरंगे में भी है। हम किसी भी जात के हो, किसी भी कौम के हो, हम सबसे पहले भारतीय हैं। हमारी पहले निष्ठा भारत के प्रति हो, नेशन के प्रति हो, और हम जो भी करें उसमें नेशन फर्स्ट वाली पॉलिसी ध्यान में रखते हुए मेरे देश को कोई नुकसान न हो, इस तरह से हम अपना कार्य करें, अपनी उन्नति करें। ये जिम्मेदारी प्रत्येक भारतीय की है। बिना जिम्मेदारी की स्वतंत्रता स्वच्छंदता बन जाती है। हम अपनी स्वतंत्रता की पूजा अपनी जिम्मेदारियों का ठीक से निर्वहन करके ही कर सकते हैं और तब स्वतंत्रता के फल का स्वाद हम चख सकते हैं, उसका हम आनंद ले सकते हैं। आप सभी को स्वाधीनता दिवस की बहुत बहुत बधाई। हम सब ये कामना करते हैं कि हमारा ये तिरंगा सदैव गौरवपूर्ण ऊंचा लहराता रहे। विजयी विश्व और जगत गुरु भारत न केवल स्वयं ऊपर उठे, पूरे विश्व को भी उन्नति की ओर ले चले। बहुत बहुत बधाई। वंदे भारत मातरम।